गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। हम लोग घटना चक्र प्वाइंटर की सीरीज में पर्यावरण देख रहे थे, तो इसका पार्ट वन हो चुका है, अब ये पार्ट टू है। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए, कमेंट करिए। और चलिए शुरुआत करते हैं। आज के पार्ट टू है जो पर्यावरण का, हरितगृह प्रभाव एवं जलवायु परिवर्तन। वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह क्योटो में किया गया था। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संघ का कन्वेंशन ढांचा संबंधित है, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी से संबंधित है। नेक्स्ट पे आते हैं, यूरोपीय संघ द्वारा विकासशील देशों के साथ वार्तालाप एवं सहयोग से वर्ष दो हज़ार सात में स्थापित की गई थी। यह है भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन संधि स्थापित की गई थी, जी सी सी ए। यह लक्ष्य अधीन विकासशील देशों को उनकी विकास नीतियों और बजटों में जलवायु परिवर्तन के एकीकरण हेतु प्रदान करती है। तो यह तकनीकी एवं वित्तीय सहायता प्रदान करती है। नेक्स्ट है कथन कारण, देखते हैं। भारत में जलवायु परिवर्तन से सामाजिक तनाव बढ़ रहा है, सही है। मौसम की चरम दशा की बारंबारता एवं तीव्रता से खाद्य सुरक्षा पर गंभीर प्रभाव पड़ेंगे। तो दोनों ही कथन सही है और व्याख्या भी कर रहा है। नेक्स्ट है, वायुमंडल के प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की उपयुक्त सांद्रता है, तो यह zero point zero three percent है। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन के प्रमुख कारक हैं, यह है जीवाश्मिक ईंधन का अधिकाधिक प्रज्वलन, तैल चालित स्वचालितों की संख्या विस्फोटन तथा अत्यधिक वन उन्मूलन। नेक्स्ट पे आते हैं, वह देश जिसके ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी करने हेतु वर्ष दो हज़ार उन्नीस में कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की है, यह है सिंगापुर। कार्बन डाइऑक्साइड के मानव उद्भवी उत्सर्जनों के कारण आसन्न भूमंडलीय तापन के न्यूनीकरण के संदर्भ में कार्बन प्रच्छादन हेतु संभावित स्थान हो सकते हैं, तो यह है परित्यक्त और गैर लाभकारी कोयला संस्तर, निशेष तेल एवं गैस भंडार एवं भूमिगत गंभीर लवणीय शैल समूह हो सकते हैं। झारखंड राज्य ने जलवायु केंद्र स्थापित किया है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के सहयोग से स्थापित किया है। जलवायु परिवर्तन पर झारखंड कार्य योजना प्रकाशित हुई है, यह दो हज़ार तेरह और चौदह में प्रकाशित हुई है। झारखंड जलवायु परिवर्तन कार्य योजना रिपोर्ट दो हज़ार चौदह के अनुसार सबसे संवेदनशील जिला है सरायकेला खरसावां। जलवायु परिवर्तन का क्या कारण है? ग्रीन हाउस गैसें, ओजोन परत का क्षरण तथा प्रदूषण। नेक्स्ट है, जीवाश्म ईंधन के जलने से वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों में वृद्धि तथा ओजोन परत का अवक्षय प्रमुख कारण है किसका? जलवायु परिवर्तन का। वर्ष दो हज़ार पंद्रह में इक्कीसवां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन पेरिस में हुआ था। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में पच्चीसवां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन मैड्रिड स्पेन में हुआ था। ग्रीन हाउस इफेक्ट वह प्रक्रिया है जिसमें वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा इंफ्रारेड विकिरण शोषित कर लिए जाने से वायुमंडल का तापमान बढ़ता है। नेक्स्ट है, एक प्राकृतिक प्रक्रिया जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें उस ग्रह या उपग्रह के वातावरण के ताप को अपेक्षाकृत अधिक बनाने में मदद करती है, तो यह है ग्रीन हाउस प्रभाव। ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? गैसों के वायुमंडल में जमा होने से पृथ्वी के वातावरण का गर्म होना है। ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना जोसेफ फोरियर ने की थी। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? यह जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जो U N F S sorry U N F C C से संबंधित है। United Nation Framework Convention on Climate Change से संबंधित है। सही कथन देखते हैं। क्योटो उपसंधि जो हुई थी वर्ष 2005 में हुई थी लागू। मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में ग्रीन हाउस गैस के रूप में अधिक हानिकारक है। नेक्स्ट है, किसी गैस के अणुओं की दक्षता एवं उस गैस के वायुमंडलीय जीवन काल पर निर्भर करता है, तो गैस का वैश्विक तापन विभव निर्भर करता है, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल। पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण वृद्धि होती है। वायुमंडल में उपस्थित वह गैसें जो तापीय और रक्त विकिरण की रेंज के अंतर्गत विकिरणों का अवशोषण एवं उत्सर्जन करती है, तो वह है ग्रीन हाउस गैसें। ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो ऑक्सीजन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। गैस समूह जो ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान देता है वह है जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। ग्रीन हाउस गैसों के मुख्य घटक कौन कौन से हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन और ओजोन। नेक्स्ट है, प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस जो सर्वाधिक ग्रीन हाउस इफेक्ट करती है वह है जलवाष्प। वैश्विक उष्मन के लिए उत्तरदायी नहीं है ऑर्गन, उत्तरदायी नहीं है। नेक्स्ट है, मई 2011 में विश्व बैंक के साथ हुए समझौते ह्रास क्रय समझौते के बारे में क्या सही है? तो जो समझौता है 10 वर्ष के लिए लागू रहेगा। समझौता हिमाचल प्रदेश की एक परियोजना के लिए कार्बन क्रेडिट करने के लिए है। समझौते के अनुसार एक टन कार्बन डाइऑक्साइड एक क्रेडिट इकाई के समतुल्य होगी। नेक्स्ट है, एक गैस जो धरती पर जीवन के लिए हानिकारक और लाभदायक दोनों है, तो यह है कार्बन डाइऑक्साइड। वर्तमान में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश चीन है। वह देश जिसे दुनिया में कार्बन निगेटिव देश के रूप में जाना जाता है तो यह भूटान है। वे देश जो सार्वत्रिक तापन उत्पन्न करने में योगदान सॉरी वे पदार्थ जो सार्वत्रिक तापन उत्पन्न करने में योगदान करते हैं तो यह है मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प। ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो हाइड्रोजन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। हरित गृह गैस नहीं है, यह नाइट्रोजन है। इनमें से वह गैस जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए ज़्यादा जिम्मेदार है वह कार्बन डाइऑक्साइड है। Carbon dioxide gas global warming के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है क्योंकि वायुमंडल में इसकी सांद्रता अन्य ग्रीन हाउस गैसों की तुलना में बहुत अधिक है। भूमंडलीय उष्णता जिसे ग्लोबल वार्मिंग के परिणाम स्वरूप क्या है होगा तो हिम नदी द्रवीभूत द्रवीभूत होने लगेगी, समय से पूर्व आम के बौरे आने लगेंगे तथा स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ेगा।
नेक्स्ट है, वैश्विक ताप के असर को इंगित करते हैं हिमानी का पिघलना, सागरीय तल में उत्थान, मौसमी दशाओं में परिवर्तन और ग्लोबीय तापमान में वृद्धि। नेक्स्ट है, भूमंडलीय उष्मन की आशंका वायुमंडल में जिसकी बढ़ती हुई सांद्रता के कारण बढ़ रही है वह है कार्बन डाइऑक्साइड की। एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र है जो वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा, वह है आर्कटिक एवं ग्रीनलैंड के हिमचादर। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती हुई मात्रा से वायुमंडल का तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड सौर विकिरण के अवरक्त अंश को अवशोषित करती है। हरित गृह प्रभाव क्या करता है? वैश्विक तापन में वृद्धि करता है। वैश्विक उष्मन के फलस्वरूप जिसकी बारंबारता प्रचंडता बढ़ रही है वह है चक्रवात, तूफान और बवंडर। नेक्स्ट है, गैस जो धान के खेत से उत्सर्जित होती है तथा भूमि के तापमान में वृद्धि करती है वह मीथेन है। मीथेन उत्सर्जित होता है धान के खेतों से, दीमक की बाम्बी से। नेक्स्ट पे आते हैं, प्रमुख ग्रीन हाउस गैस मीथेन के स्रोत क्या है? धान के खेत, कोयले की खान, पालतू पशु, आर्द्र भूमि। मीथेन उत्सर्जन के प्राकृतिक स्रोत हैं आर्द्र भूमि, समुद्र, हाइड्रेट्स। मानव की क्रिया जो जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित होती है वह कृषि है। जुगाली करने वाले पशुओं से जिस ग्रीन हाउस गैस का निस्सरण होता है वह कौन सी गैस है? वह है मीथेन। मीथेन गैस कहते हैं, मार्स गैस को मीथेन गैस कहते हैं। यह एक आंदोलन है जिसमें प्रतिभागी प्रतिवर्ष एक निश्चित दिन एक घंटे के लिए बिजली बंद कर देते हैं तथा यह जलवायु परिवर्तन और पृथ्वी को बचाने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता लाने वाला आंदोलन है। इसे पृथ्वी काल कहते हैं। जलवायु परिवर्तन और पृथ्वी को बचाने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता लाने हेतु World Wide Fund for Nature W W F द्वारा आयोजित किया जाने वाला एक विश्वव्यापी आंदोलन है। यह है पृथ्वी काल, जिसे अर्थ आवर भी कहते हैं। नेक्स्ट है, पचास से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को प्रभावी हुआ। नेक्स्ट पे देखते हैं, यह सरकार एवं व्यवसाय को नेतृत्व देने वाले व्यक्तियों के लिए ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को समझने, परिमाण निर्धारित करने एवं प्रबंध करने हेतु एक अंतर्राष्ट्रीय लेखाकरण साधन है। ये कौन सा है? तो यह है green house gas protocol. Next है, वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट तथा World Business Council Council on Sustainable Development द्वारा किया जाता है ग्रीन हाउस गैस प्रोटोकॉल का विकास किया जाता है। नेक्स्ट है, क्योटो प्रोटोकॉल प्रभावी हुआ है। यह वर्ष 2005 से प्रभावी हुआ है। जापान के क्योटो शहर में हुए यूएनएफसीसी के तीसरे सम्मेलन में क्योटो प्रोटोकॉल को स्वीकार किया गया। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को स्वीकार किया गया। नेक्स्ट है, क्योटो प्रोटोकॉल समझौते के अनुसार अधिक ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन करने वाले देशों के लिए उत्सर्जन में 2008 से 2012 तक कटौती करने का कितना प्रावधान किया गया था? तो यह 5.2 परसेंट की की गई थी। नेक्स्ट है, वर्ष 2015 में पेरिस में यूएनएफसीसी की बैठक में विकसित देशों ने वैश्विक तापन में अपनी ज़िम्मेदारी स्वीकार की तथा साथ ही साथ कई देशों की सहायता से वर्ष 2020 तक जलवायु निधि जमा करने की प्रतिबद्धता जताई गई है तो यह 100 अरब डॉलर जताई गई थी। नेक्स्ट पे आते हैं, विश्व के तापमानों पर आंकड़े इकट्ठा करने के लिए वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित किया गया है। यह अल्जीरिया, ब्राज़ील तथा केन्या में स्थापित किया गया है। सीडीएम के लिए सत्य नहीं है, यह सत्य नहीं तो छोड़ ही देते हैं। सीडीएम क्या है? Clean development mechanism, global warming में कमी के लिए हरित गृह गैस उत्सर्जन को नियंत्रित करने की प्रणाली है जो क्योटो प्रोटोकॉल के तहत सामने आई थी। नेक्स्ट पे आते हैं, सीओ टू उत्सर्जन एवं भूमंडलीय तापन के संदर्भ में यूएनएफसीसी के अंतर्गत उस बाजार संचालित युक्ति का नाम जो विकासशील देशों को विकसित देशों से निधियां प्रोत्साहन उपलब्ध कराती है ताकि वे अच्छी प्रौद्योगिकी को अपनाकर ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन कम कर सके, तो यह है स्वच्छ विकास युक्ति। नेक्स्ट है, कार्बन जमाव के बारे में स्वच्छ विकास युक्ति क्या है? तो यह क्योटो नवाचार युक्तियों में से यह एक है। एनेक्स वन के विकसित देश गैर एनेक्स वन देशों में स्वच्छ विकास युक्ति परियोजनाएं कार्यान्वित कर प्राप्त कर सकते हैं, तो यह कार्बन क्रेडिट प्राप्त कर सकते हैं। सीडीएम के अंतर्गत कार्यान्वित होने वाली परियोजनाएं एनेक्स वन के देशों द्वारा कार्यान्वित की जाती है, परंतु इन योजनाओं को गैर एनेक्स वन विकासशील देशों में किया जाता है, तो यह क्रियान्वित किया जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, यूएनएफसीसी के क्योटो प्रोटोकॉल की धारा 12 के अंतर्गत स्वच्छ विकास युक्ति वर्णित है। नेक्स्ट पे, एक टन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को घटाने से एक सीईआर यूनिट प्राप्त होती है। जैव विविधता अभिसमय का पूरक प्रोटोकॉल जो जैव प्रौद्योगिकी द्वारा उत्पन्न जीवित संशोधित जीवों द्वारा उत्पन्न संभावित खतरों से जैव विविधता की रक्षा करने हेतु प्रतिबद्ध है, तो यह है कार्टाजेना प्रोटोकॉल। नेक्स्ट है, आनुवांशिक संस्थानों संसाधनों को प्राप्त करने एवं उनसे मिले लाभों के समुचित व निष्पक्ष बंटवारे से संबंधित प्रोटोकॉल नायोग यह नगोया नगोया प्रोटोकॉल है। सही सुमेलित देखते हैं। प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन 1979 में, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन एजेंडा 21 के अंतर्गत पृथ्वी शिखर सम्मेलन प्लस फाइव उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कॉप 21 पेरिस में आयोजित हुआ था और कॉप 25 मैड्रिड स्पेन में आयोजित हुआ था। कार्बन निषेचन को सर्वोत्तम वर्णित करता है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ी हुई सांद्रता के कारण बढ़ी हुई पादप वृद्धि वर्णित करता है। नेक्स्ट है क्योटो प्रोटोकॉल के तहत पर्यावरण में कार्बन उत्सर्जनों को कम करने के लिए लागू की गई थी, तो कार्बन क्रेडिट प्रणाली लागू की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कार्बन क्रेडिट का क्रय विक्रय किया जाता है, उनके वर्तमान बाजार मूल्य के अनुसार किया जाता है। कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण क्योटो प्रोटोकॉल से शुरू हुआ था। नेक्स्ट है बायोकार्बन एवं sorry biocarbon fund initiative for sustainable forest landscape का प्रबंधन विश्व बैंक करता है। Biocarbon and fund initiative for sustainable forest landscape एक बहुपक्षीय कोष है। यह कोष स्थलीय क्षेत्र से कमी करने को बढ़ावा देता है, तो यह ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी करने को बढ़ावा देता है। यह सरकारों, व्यवसायों, नागरिक समाज और देशी जनों की एक वैश्विक भागीदारी है। यह देशों की उनके वन उन्मूलन और वन निम्नीकरण उत्सर्जन कम करने के प्रयासों में वित्तीय एवं तकनीकी सहायता प्रदान कर मदद करती है। तो यह है वन कार्बन भागीदारी सुविधा, जिसे फॉरेस्ट कार्बन पार्टनरशिप फैसिलिटी भी कहते हैं। नेक्स्ट है वन कार्बन भागीदारी सुविधा विश्व बैंक का एक कार्यक्रम है। इसका प्रारंभ जून 2008 में हुआ था। वैज्ञानिक दृष्टिकोण यह है कि विश्व तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर पर दो डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं बढ़ना चाहिए। यदि विश्व तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर से तीन डिग्री सेल्सियस के परे बढ़ जाता है तो विश्व पर उसका संभावित असर क्या होगा? तो स्थलीय जीवमंडल एक नेट कार्बन स्रोत की ओर परिवृत्त होगा तथा विस्तृत प्रवाल मध्यवर्तियाँ घटित होगी। नेक्स्ट पे आते हैं momentum for change climate neutral now नामक पहल यूएनएफसीसी सचिवालय द्वारा किया गया। नेक्स्ट है आईपीसीसी द्वारा प्रकाशित assessing key vulnerability and the risk from climate change नामक रिपोर्ट के अनुसार यदि विश्व तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर से दो डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है तो पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र का रूपांतरित हो जाएगा, तो एक बटा छः भाग रूपांतरित हो जाएगा। यदि विश्व का तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर से तीन डिग्री सेल्सियस से अधिक बढ़ जाता है तो स्थलीय जीवमंडल एक नेट कार्बन स्रोत की ओर परिवृत्त होगा, साथ ही विलुप्त होने की कगार पर पहुंच जाएगी। तो तीस परसेंट तक ज्ञात प्रजातियां हो जाएंगी, विलुप्त हो जाएंगी। पिछली शताब्दी में पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि देखी गई, जीरो पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस की वृद्धि देखी गई। नेक्स्ट है मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने के में उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को कार्बन पद चिन्ह कहते हैं। हाल के वर्षों में मानव गतिविधियों के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में बढ़ोतरी हुई है, किंतु उसमें से बहुत सी वायुमंडल के निचले भाग में नहीं रहती, क्योंकि समुद्रों में पादप प्लवक प्रकाश संश्लेषण कर लेते हैं। यदि किसी महासागर का पादप प्लवक किसी कारण से पूर्णतया नष्ट हो जाए तो इसका प्रभाव होगा कार्बन सिंक के रूप में महासागर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा एवं महासागर की खाद्य श्रृंखला पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। नेक्स्ट है जलवायु परिवर्तन के खगोलीय सिद्धांतों में संबंधित है पृथ्वी के कक्षा की उत्केंद्रता, पृथ्वी की घूर्णन अक्ष की तिर्यकता।
और विषुव अयन। नेक्स्ट पे आते हैं, जलवायु परिवर्तन से संबंधित सिद्धांत दिए जो कि पृथ्वी की लंबी अवधि के कक्षीय स्थिति से संबंधित है, तो यह है मिलुटिन मिलानकोविच ने दिए थे। पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए एक कारक है, यह कथन मिलुटिन मिलानकोविच का है। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त किया जाता है, यह आइस कोर से प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, किसी ग्लेशियर या बर्फ की चादर को छेद कर प्राप्त किया गया एक बेलनाकार नमूना हिम तत्व है। भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना वर्ष 2008 में प्रकाशित की गई थी। भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना के आठ मिशन में आणविक ऊर्जा सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट है, ग्लोबीय ताप वृद्धि का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम यह है कि इससे ध्रुवीय बर्फ की टोपियों के पिघलने के बाद समुद्र की सतह में वृद्धि होगी। ग्लोबीय ताप वृद्धि से विश्व के समस्त द्वीप डूब जाएंगे, मूंगे के द्वीप डूब जाएंगे। यह संभावना है कि 2044 ईस्वी तक फिजी डूब जाएगा और समुद्र तल के बढ़ने से इसी वर्ष तक एक गंभीर संकट छा जाएगा, यह नीदरलैंड पे छा जाएगा। आईपीसीसी के अनुसार वर्ष दो हज़ार सॉरी वर्ष 1900 से 2100 के बीच समुद्र सतह में वृद्धि का अनुमान कितना है? तो यह है 0.33 से 0.445 मीटर वृद्धि का। नेक्स्ट है, मैनचेस्टर विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने हाल में भू अभियंत्रण द्वारा पैसिफिक महासागर के ऊपर चमकीले बादल उत्पन्न कर ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने पर रोक लगाने का सुझाव दिया है। इसकी पूर्ति के लिए वातावरण में छिड़का जाता है, समुद्री जल छिड़का जाता है। नेक्स्ट है, जुलाई 2018 में सफ़र का उद्घाटन जो कि वायु गुणवत्ता में मौसम पूर्वानुमान प्रणाली है, यह डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा की गई थी, जो कि तत्कालीन पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री थे। नेक्स्ट है, वैश्विक जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में जो पद्धतियां मृदा में कार्बन प्रच्छादन संग्रहण में सहायक होती हैं वह समुच्चय बाध, अनु अनुपद सस्यन एवं शून्य जुताई। नेक्स्ट पे आते हैं, United Nations Framework Convention on Climate Change UNFCCC एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका गठन हुआ था। यह रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र संघ के पर्यावरण और विकास सम्मेलन में इसका गठन हुआ था। नेक्स्ट है, अभीष्ट राष्ट्रीय निर्धारित अंशदान पद को कभी-कभी समाचार पत्रों में देखा जाता है। ये क्या है? यह जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए विश्व के देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना है। भारत की कार्य योजना के तहत वृक्ष लगाकर कार्बन सिंक को बढ़ावा देना, प्रदूषण उपशमन, स्वच्छ ऊर्जा विशेषकर नवीकरणीय ऊर्जा को बढ़ावा देना, ऊर्जा दक्षता को बढ़ावा देना इत्यादि शामिल है। ये सब I N D C C के लक्ष्यों में शामिल है।
I N D C C. Cancun सम्मेलन में प्रावधान किया गया, एक हरित जलवायु कोष का प्रावधान किया गया है। डरबन में आयोजित जलवायु परिवर्तन सभा में स्थापना हुई थी, यह हरित जलवायु कोष की स्थापना हुई थी। विकासशील देशों को जलवायु परिवर्तन का सामना करने हेतु अनुकूलन और न्यूनीकरण पद्धतियों में सहायता देने के आशय से कौन क्या बना था? तो यह हरित जलवायु निधि ग्रीन क्लाइमेट फंड बना था। नेक्स्ट है, इनमें से विश्व का पहला देश जिसने भूमंडलीय तापन के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने का प्रस्ताव रखा है तो ये न्यूजीलैंड है। इनमें से वह देश जिसने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी करने हेतु 2019 में कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की थी तो यह सिंगापुर है। बड़े पैमाने पर चावल की खेती के कारण कुछ क्षेत्र संभवतः वैश्विक तापन में योगदान दे रहे हैं। इसके लिए कारण जिनको उत्तरदायी ठहराया जा सकता है वह कौन सा है? तो वह है चावल की खेती से संबद्ध अवायवीय परिस्थितियां मीथेन के उत्सर्जन का कारक है। जब नाइट्रोजन आधारित उर्वरक प्रयुक्त किए जाते हैं तब कृष्ट मृदा से नाइट्रस ऑक्साइड का उत्सर्जन होता है। एशिया पैसिफिक संघ के सदस्यों के संबंध में क्या सही है? वे विश्व की 48% ऊर्जा का उपयोग करते हैं। वे विश्व की 48% हरित गृह गैसों के निस्सारण के लिए उत्तरदायी हैं। वे क्योटो प्रोटोकॉल का समर्थन देना चाहते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट टॉपिक है ओजोन परत क्षरण। चलिए देखते हैं। सूर्य के प्रकाश से पराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया पैदा करती है ओजोन से। ओजोन परत मुख्यतः जहां अवस्थित होता है वह कौन सा है? तो वह है स्ट्रेटोस्फीयर। समताप मंडल में यह अवस्थित रहती है। स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल के नीचे निचले हिस्से में पृथ्वी से लगभग 10 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर ओजोन परत अवस्थित रहती है। ओजोन परत पृथ्वी से करीब कितने ऊंचाई पर है? तो यह 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए सत्य नहीं है, यह ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती है। क्लोरीन, फ्लोरीन एवं कार्बन के मानव निर्मित यौगिक कौन से हैं, कौन है? तो यह है क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी। ओजोन छिद्र के लिए कौन उत्तरदायी है? तो यह सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन द्वारा जो विकिरण अवशोषित किया जाता है वह है पराबैंगनी विकिरण। ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनने वाली गैस को ओजोन कहते हैं। नेक्स्ट है, ऊपरी वायुमंडल में ओजोन परत के रूप में पृथ्वी पर जीवन को बचाती है, तो यह है अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। ओजोन परत मानव के लिए उपयोगी है क्योंकि वह सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी पर नहीं आने देती है।
नेक्स्ट है, वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित करती है वह अल्ट्रावायलेट किरणों को अवशोषित करती है। सूर्य से आने वाला हानिकारक पराबैंगनी विकिरण कारण हो सकता है, यह त्वचीय कैंसर का कारण हो सकता है। नेक्स्ट है, अधिक समय तक सूर्य के पराबैंगनी विकिरण के शरीर पर पड़ने पर हो सकता है तो डीएनए में आनुवांशिक उत्परिवर्तन हो सकता है। ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 16 सितंबर को मनाया जाता है। क्लोरीन, फ्लोरीन एवं ऑक्सीजन से बना मानव निर्मित गैसीय व द्रवीय पदार्थ है जो कि रेफ्रिजरेटर तथा वातानुकूलित यंत्रों में शीतकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो वह है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट है, वायुमंडल के ध्रुवीय भागों में ओजोन का निर्माण धीमी गति से होता है, अतः ओजोन के क्षरण का प्रभाव सर्वाधिक परिलक्षित होता है, ध्रुवों के ऊपर परिलक्षित होता है। ओजोन परत को सर्वाधिक नुकसान पहुंचाने वाला प्रदूषक है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। वायुमंडल में जिसकी उपस्थिति से ओजोन स्फीयर में ओजोन परत का क्षरण होता है वह है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ऊपरी वायुमंडल की ओजोन परत के क्षरण का क्या कारण है? तो यह क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ओजोन परत की छिन्नता के लिए कौन उत्तरदायी नहीं है? विलायक के रूप में प्रयुक्त मीथेल क्लोरोफॉर्म उत्तरदायी नहीं है। ओजोन की सर्वाधिक सांद्रता स्ट्रेटोस्फीयर में मिलती है। ओजोन परत की छिन्नता के लिए उत्तरदायी गैसें हैं, यह है C F C, halogens, nitrous oxide, trichloroethylene, halon one two one one और वन थ्री जीरो वन। ये सभी ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी गैसें हैं। नेक्स्ट है, वह ग्रीन हाउस गैस जिसके द्वारा ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषक नहीं होता है, यह मोन, कार्बन मोनोऑक्साइड है। ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक अंटार्कटिका के ऊपर होता है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किस जिसके संरक्षण से संबंधित है वह है ओजोन परत। एक जनवरी उन्नीस सौ नवासी से मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल प्रभावी हुआ। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो यह ओजोन परत के क्षय को रोकने से संबंधित है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्लोरोफ्लोरोकार्बन से संबंधित है। नेक्स्ट है, समताप मंडल में ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है, तो यह नाइट्रोजन डाइऑक्साइड द्वारा विनियमित किया जाता है। ओजोन परत की मोटाई मौसम के हिसाब से बदलती रहती है। बसंत ऋतु में इसकी मोटाई सबसे ज़्यादा होती है तथा वर्षा ऋतु में रहती है सबसे कम रहती है। तो बसंत ऋतु में सबसे ज़्यादा मोटाई इसकी होती है, वर्षा ऋतु में सबसे कम रहती है। ओजोन परत को मापा जाता है तो डॉब्सन इकाई में मापा जाता है। नेक्स्ट है, जीरो डिग्री सेल्सियस तथा वन ए टी एम दाब पर शुद्ध ओजोन की zero point zero one millimetre की मोटाई के बराबर होती है एक डॉब्सन यूनिट।
नेक्स्ट है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो ओजोन ह्रासक पदार्थों के रूप में चर्चित है, उनका प्रयोग होता है सुगठित फोम के निर्माण में, एरोसोल कैन में दाबकारी एजेंट के रूप में तथा कुछ विशिष्ट इलेक्ट्रॉनिक अवयव की सफाई करने में होता है। एक अत्यधिक अस्थायी यौगिक जो वायुमंडल में 80 से 100 वर्षों तक बना रह सकता है, तो यह है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्लोरोफ्लोरोकार्बन हेलो हेलोन्स तथा कार्बन टेट्राक्लोराइड तीनों ही पदार्थ ओजोन रिक्तिकारक हैं। नेक्स्ट पे आते हैं सीएफसी हेलोन्स तथा अन्य ओजोन रिक्तीकरण रसायनों जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड के उत्पादन पर रोक लगाई गई है, तो यह मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अनुसार रोक लगाई गई है। अंटार्कटिक क्षेत्र में ओजोन छिद्र का बनना चिंता का विषय है। इसके क्या कारण है? विशिष्ट ध्रुवीय वाताग्र तथा समताप मंडलीय बादलों की उपस्थिति तथा क्लोरोफ्लोरोकार्बन का अंतर्प्रवाह होता है। नेक्स्ट है ऐसा माध्यम जहां क्लोरीन यौगिक ओजोन परत का विनाश करने वाले क्लोरीन कणों में परिवर्तित हो जाते हैं, तो यह ध्रुवीय समताप मंडलीय बादल में हो जाते हैं। मिलान करना है। उष्णकटिबंधीय वन साइलेंट वैली, शंकु वृक्ष वन हिमाचल प्रदेश में, कच्छ वनस्पति सुंदरवन में, पतझड़ वन राजस्थान में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है फ्रिजों में जो गैस भरी जाती है वह मेफ्रॉन होती है। प्रशीतक के रूप में बड़े संयंत्रों में प्रयुक्त होती है, तो यह अमोनिया प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट है सर्वप्रथम वर्ष 1985 में टोटल ओजोन मैपिंग स्पेक्ट्रोमीटर की मदद से अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का पता लगाया गया था, तो यह ब्रिटिश दल के द्वारा लगाया गया था। तिब्बत पठार के ऊपर वर्ष 2005 में ओजोन आभा मंडल का पता लगाया गया, यह जी डब्ल्यू केंट मूर ने लगाया था। मनुष्यों में खांसी, सीने में दर्द उत्पन्न करने के साथ साथ फेफड़ों को क्षति पहुंचाता है। ओजोन का उच्च सांद्रण जो होता है वह। कथन कारण देखते हैं। ओजोन जैविक जीवन के लिए परम परम आवश्यक है, यह सही है। ओजोन परत पृथ्वी को उच्च ऊर्जा विकिरण से संरक्षित करती है, दोनों ही कथन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं। सूर्य के उच्च आवृत्ति के पराबैंगनी प्रकाश की तिरानवे से निन्यानवे प्रतिशत मात्रा अवशोषित कर लेती है यह ओजोन परत। ओजोन का अवक्षय करने वाले पदार्थों के प्रयोग पर नियंत्रण करने और उन्हें चरणबद्ध रूप से प्रयोग बाह्य करने के मुद्दे से संबंधित है, यह मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संबंधित है। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं वन एवं वन्य जीव। चमोली के रैनी गांव में वन कटाई के विरोध में आंदोलन चलाया गया, यह गौरा देवी के नेतृत्व में चलाया गया। जिस पारिस्थितिकीय तंत्र में पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम है वह है उष्णकटिबंधीय वर्षावन। अधिकतम पादप विभिन्नता पाई जाती है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में पाई जाती है। नेक्स्ट पे आते हैं, यदि हम घड़ियाल को उनके प्राकृतिक आवास में देखना चाहते हैं तो जिस स्थान पर जाना सही होगा वह कौन सा स्थान है? तो यह चंबल नदी। नेक्स्ट है, यदि भारत में यदि कछुए के एक जाति को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची वन के अंतर्गत संरक्षित घोषित किया गया हो तो इसके निहितार्थ हैं, इसे संरक्षण का वही स्तर प्राप्त है जैसा कि बाघ को प्राप्त है। नेक्स्ट आते हैं, वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा विधि द्वारा किए गए कतिपय उपबंधों के अधीन होने के सिवाय जिस प्राणी का शिकार नहीं किया जा सकता है वह है घड़ियाल, भारतीय जंगली गधा और जंगली भैंस। नेक्स्ट पे आते हैं, जलवायु के प्रमुख घटक जो झारखंड राज्य के वन के क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित कर रही है वह है जंगल की आग। झारखंड राज्य में जंगलों को सुरक्षित वन के रूप में वर्गीकृत करने का क्या उद्देश्य है? तो बिना अनुमति सभी गतिविधियों पर प्रतिबंध। भारत का वह राज्य जहां सर्वप्रथम मुख्यमंत्री जन वन योजना का प्रारंभ किया गया तो यह झारखंड है। नेक्स्ट है, जनवरी 2018 में भारत के जिस राज्यों ने राज्य ने लोगों को वृक्षों के साथ मानवीय रिश्ता बनाने की मंजूरी दी है तो यह सिक्किम है। सदाबहार वन पाए जाते हैं, पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं। उत्तर पूर्व भारत और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के 200 सेंटीमीटर से अधिक औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाया जाता है। यह उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों का विस्तार पाया जाता है। विषुवतीय वनों के अद्वितीय विशेषताएं क्या हैं? तो यह है ऊंचे घने वन वृक्षों की विद्यमानता जिनके किरीट निरंतर वितान बनाते हैं, बहुत सी जातियों का सह अस्तित्व हो, अधिपादपों की असंख्य किस्मों की विद्यमानता हो, ये सब है। विषुवतीय वन ऐसे उष्णकटिबंध क्षेत्रों में मिलते हैं जहां वर्षा होती है 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है। विश्व भर की लगभग 80 परसेंट जैव विविधता पाई जाती है, विषुवतीय वनों में पाई जाती है। भारत में उपयुक्त पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए वनाच्छादन हेतु न्यूनतम संस्तुत भूमि क्षेत्र है, यह 33 परसेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं, राष्ट्रीय वन नीति में भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र के जितने प्रतिशत पर वन रखने का लक्ष्य है वह है एक तिहाई। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार जो वन का संवर्ग नहीं है वह है राष्ट्रीय उद्यान। वनों को वर्गीकृत किया गया है, संरक्षित वन, राष्ट्रीय वन, ग्राम वन और वृक्ष भूमि में वर्गीकृत किया गया है। यह राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार वर्गीकृत किया गया है।
देहरादून स्थित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग उपग्रह चित्रण के माध्यम से वन स्थिति रिपोर्ट प्रत्येक दो वर्ष पर किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है, ये नगरीकरण नहीं है। जो एक बार उपयोग होने के बाद पुनः उपयोग में लाए जा सकते हैं उसे नवीकरणीय संसाधन कहते हैं। वनों से पर्यावरण की गुणवत्ता बढ़ती है क्योंकि वन पर्यावरण से कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण कर मुक्त करते हैं ऑक्सीजन। विकास के चरण के आधार पर प्राकृतिक संसाधनों को निम्न समूहों में विभाजित किया जा सकता है। यह है संभाव्य साधन, वास्तविक संसाधन, आरक्षित संसाधन और स्टॉक संसाधन। नेक्स्ट है, जो एक क्षेत्र में स्थित है तथा भविष्य में प्रयोग में लाए जा सकते हैं तो वह है संभाव्य साधन संसाधन, जिनका सर्वेक्षण किया गया है तथा उनकी मात्रा एवं गुणवत्ता का पता लगाया गया है, जिनका वर्तमान समय में प्रयोग किया जा रहा है वह है वास्तविक संसाधन। नेक्स्ट पे आते हैं, राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र झांसी उत्तर प्रदेश में है। राष्ट्रीय सुदूर संवेदन अभिकरण प्रणाली से चित्रित वह भू क्षेत्र जो वास्तव में वनाच्छादित होता है वह वनावरण कहलाता है। मैनग्रोव वनस्पतियों का विकास अधिकांशतः तटों के सहारे होता है। भारत में मैनग्रोव वनस्पति सुंदरवन में पाई जाती है। ये डेल्टा प्रदेशों तथा समुद्र के ज्वार वाले भागों में होते हैं तथा इन्हें मैनग्रोव वनस्पति के नाम से भी जाना जाता है। तो ये है ज्वारीय वन। नेक्स्ट पे आते हैं, मैनग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक क्षेत्र सुंदरवन डेल्टा में पाया जाता है। यहाँ के वनों में विशेष रूप से सुंदरी वृक्ष उल्लेखनीय हैं। एक संरक्षित कच्छ वनस्पति क्षेत्र गोवा है। भारत में मैनग्रोव मैनग्रोव वन, सदापर्णी वन और पर्णपाती वनों का संयोजन अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है। नागालैंड के पर्वत क्रमशः बंजर होते जा रहे हैं, उसका प्रमुख कारण झूम कृषि है। वह राज्य जिसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई है तो यह है हिमाचल प्रदेश। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में लागू किया गया था। वन्य जीवों की तस्करी, अवैध शिकार से रक्षा एवं संरक्षण के लिए भारत सरकार द्वारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 पारित किया गया। भारत में वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो यह 1980 में पारित किया गया। भारत में वन अधिनियम 1980 लागू होने की तिथि 25 अक्टूबर 1980 है। भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून में है। वन अनुसंधान संस्थान स्थापित है देहरादून में। वह अनुसंधान संस्थान की स्थापना उत्तराखंड के देहरादून जिले में की गई थी। यह 1906 में की गई थी। पर्यावरण से संबंधित है विज्ञान और पर्यावरण केंद्र, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान, भारतीय वन्यजीव संस्थान, ये सभी संबंधित हैं। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण के लिए भारत सरकार का एक प्राचीनतम विभाग भारतीय सर्वेक्षण विभाग है। नेक्स्ट पे आते हैं, जे आर बी अल्फ्रेड की पुस्तक फॉनल डाइवर्सिटी इन इंडिया के अनुसार विश्व के कुल जंतु प्रजातियों की संख्या भारत में पाया जाता है तो यह seven point two eight percent भाग पाया जाता है। भारत की सबसे बड़ी मछली है, यह वेल शार्क है। यह भारत की ही नहीं पूरे विश्व की सबसे बड़ी मछली है तथा यह 50 फीट तक लंबी होती है। तो यह 50 फुट तक लंबी होती है, यह है whale shark. W W F world wild world wild life fund का प्रतीक जानवर कौन सा है? तो यह है ज्वाइंट पांडा। इसका वैज्ञानिक नाम एलोफोटा मेलानोलुका है। इसका निवास स्थान कहाँ है? मुख्यतः शीतोष्ण चौड़ी पत्ती वाले और मिश्रित वनों में मिलता है ज्वाइंट पांडा का। ठीक है, तो ज्वाइंट ज्वाइंट पांडा जो होता है वह शीतोष्ण चौड़ी पत्ती वाले और मिश्रित वनों में मिलता है और इसका वैज्ञानिक नाम है एलोरोपोडा और मेलानोलुका। नेक्स्ट है गैवेलिस घड़ियाल बहुतायत पाया जाता है, यह गंगा में पाया जाता है। घड़ियाल एक प्रजाति है, मगरमच्छ कुल की प्रजाति है। भारत में पाए जाने वाले मगरमच्छ तथा हाथी संकटापन्न जातियां हैं। चिपको आंदोलन का मूल रूप से विरोध था वन कटाई के विरोध था। चिपको आंदोलन का नेता माना जाता है सुंदरलाल बहुगुणा को माना जाता है। नेक्स्ट है देश भर में वनों के विनाश के विरुद्ध हुए संगठित प्रतिरोध को चिपको आंदोलन के नाम से जाना जाता नाम दिया गया। 1970 के दशक में नाम दिया गया। चिपको आंदोलन के प्रणेता चंडी प्रसाद भट्ट थे। नेक्स्ट है भारत में वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है, दो से आठ अक्टूबर के मध्य मनाया जाता है। विश्व संयुक्त राष्ट्र महासभा के अड़सठवें वार्षिक सत्र के दौरान प्रतिवर्ष विश्व वन्य जीव दिवस मनाने के कौन से दिन मनाया जाता है? तीन मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे है पग मार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है, विभिन्न वन्य जातु जंतुओं की जनसंख्या के आकलन के लिए किया जाता है पग मार्क का। कथनों पर विचार करना है। भारत में वन क्षेत्र का ह्रास भारत के जनांकिकी संक्रमण से प्रत्यक्षतः संबंधित रहा है, तो सही है। वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में प्रायः नकारात्मक संबंध है, तो दोनों ही कथन सही है और व्याख्या भी कर रहा है। नेक्स्ट है राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है, तो यह शैक्षिक तथा शोध संस्थाओं, वन एवं वन्य जीव अधिकारियों तथा वन्य जीव संरक्षकों को दिया जाता है। National bureau of plant genetic resources यह नई दिल्ली में स्थित है। पेड़ पौधों एवं जंतुओं की सर्वाधिक विविधता कहाँ पाई जा विशेषता है? तो यह उष्णकटिबंधीय आर्द्रवन की विशेषता है। भारत में वन प्रारूप जिसमें सागौन टीक एक प्रभावी वृक्ष स्पीसीज है, यह है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन में।
उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के मध्य होती है। नेक्स्ट है, बांस, शीशम, चंदन इत्यादि अन्य व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण वृक्ष प्रजातियां पाई जाती है। यह उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन में पाई जाती हैं। नेक्स्ट है, ये चौड़ी पत्तियों वाले नमी युक्त वन है जो दक्षिण अमेरिका के अमेजन बेसिन के एक बड़े भूभाग पर फैले हुए हैं। तो यह है अमेजन वर्षावन। अमेजन वर्षावन पृथ्वी ग्रह के फेफड़ों के रूप में जाना जाता है क्योंकि इनकी वनस्पति लगातार कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर मुक्त करती रहती है, ऑक्सीजन को मुक्त करती है। पृथ्वी की 20% से अधिक ऑक्सीजन उत्पादित होती है अमेजन वर्षा वनों से। वह महाद्वीप जिसमें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है तो यह है एशिया। मानसूनी वन किसे कहते हैं? उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन को मानसूनी वन कहते हैं। समाचारों में कभी-कभी देखने वाले रेड सैंडर्स क्या हैं? ये दक्षिण भारत के एक भाग में पाई जाने वाली एक वृक्ष की जाति है। रेड सैंडर्स का वैज्ञानिक नाम क्या है? टेरोकार्पस सेंटेलिनस। यह पेड़ आंध्र प्रदेश के पालकोंडा व शेषाचलम पर्वत श्रेणियों में मुख्यतः रूप से पाया जाता है। इसकी लकड़ी सफ़ेद होती है जो कालांतर में लाल रंग के चिपचिपे रस के स्राव के कारण लाल हो जाती है। तो यह है रेड सैंडर, लाल चंदन जिसको रक्त चंदन कहते हैं। सही कथन देखते हैं। संकटपूर्ण वन्य जीव पर्यावास की परिभाषा वन अधिकार अधिनियम 2006 में समाविष्ट है। भारत में पहली बार बैगा को पर्यावास अधिकार दिए गए हैं। नेक्स्ट है, आयुर्वेद व सिद्धा दवाइयों को बनाने में, पूजा सामग्री में एवं पारंपरिक खिलौनों को बनाने में रेड सैंडर्स का प्रयोग किया जाता है। राष्ट्रीय वन नीति के मुख्य उद्देश्य क्या थे? तो यह है सामाजिक वानिकी को प्रोत्साहन देना, देश की कुल भूमि का एक तिहाई वनाच्छादित करना। मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय के क्या महत्व है? तो इसका उद्देश्य नव परिवर्तनकारी राष्ट्रीय कार्यक्रमों एवं समर्थक अंतर्राष्ट्रीय भागीदारियों के माध्यम से प्रभावकारी कार्रवाई को प्रोत्साहित करना है। यह मरुस्थलीकरण को रोकने में स्थानीय लोगों की भागीदारी को प्रोत्साहित करने हेतु ऊर्ध्वगामी उपागम के लिए प्रतिबद्ध है। भारत द्वारा भूमि क्षरण तटस्थता प्राप्त करने का लक्ष्य 2030 तक रखा गया है। नेक्स्ट है, मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। यह अकेला कानूनन बाध्यकारी समझौता है जो संयुक्त रूप से पेश करता है पर्यावरण एवं विकास तथा टिकाऊ भूमि प्रबंधन को पेश करता है। नेक्स्ट है, भारत में जो नगर वृक्षारोपण में विशिष्टता रखता है वह है वालपराई। वालपराई नगर कहाँ स्थित है? यह कोयम्बटूर जिले में स्थित है। इनमें से जिसके भौगोलिक क्षेत्र का उच्चतम प्रतिशत वन आच्छादित है वह है जापान। नेक्स्ट है, कुल भौगोलिक क्षेत्र के 60 परसेंट भाग पर वन बनाए रखने का संवैधानिक प्रावधान भूटान में है। एल्युमिनियम को इसके पर्यावरणीय हितैषी स्वरूप और नवीकरणीय योग्य होने के कारण हरी धातु कहा जाता है। पूर्वी दक्कन पठार में मुख्यतः शुष्क सदाबहार वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, वाणिज्यिक दृष्टि से लाभप्रद वृक्षों के एक पादप कृषि या सुंदर वन के बारे में दिया गया है कि अनुपम प्राकृतिक छटा को नष्ट कर रही है। इमारती लकड़ी का विचार शून्य दोहन, ताड़ रोपण के लिए विशाल भूखंडों का निर्वनीकरण, मैनग्रोव का विनाश, आदिवासियों द्वारा लकड़ी की अवैध कटाई और अनाधिकार आखेट समस्या को ही जटिल बनाते हैं। अलवण जल कोटरिकाएं त्वरित गति से सूख रही हैं क्योंकि निर्वनीकरण और मैनग्रोव का विनाश हो रहा है। यह कथन सुंदरवन के बारे में है। नेक्स्ट है 2004 की सुनामी ने लोगों को यह महसूस करा दिया कि गरान मैनग्रोव तटीय आपदाओं के विरुद्ध विश्वसनीय सुरक्षा बाड़े का कार्य कर सकता है। गरान सुरक्षा बाड़े के रूप में जिस प्रकार कार्य करते हैं वह है, गरान के वृक्ष अपनी सघन जड़ों के कारण तूफान और ज्वार भाटे से नहीं उखड़ते हैं। नेक्स्ट है, उड़ीसा तट भारत में सर्वाधिक चक्रवात प्रवण क्षेत्र है, तो ये सही है। महानदी डेल्टा क्षेत्र में भारी मात्रा में मैनग्रोव का निर्वनीकरण हुआ है। दोनों ही कथन सही है, व्याख्या भी कर रहा है। चक्रवात अवरोधक के रूप में कार्य करते हैं, यह मैनग्रोव वन कार्य करते हैं। उड़ीसा के केंद्रपाड़ा जिले में ब्राह्मणी, बैतरणी और महानदी डेल्टा क्षेत्र भीतरकनिका गरान स्थित है, तो इसमें भीतरकनिका गरान स्थित है इन सभी क्षेत्रों में। यह मैनग्रोव वनों के लिए प्रसिद्ध है। यह एक रामसर स्थल है, तो यह भीतरकनिका गरान के बारे में कहा जा रहा है। सही कथन देखते हैं। टैक्सस वृक्ष हिमालय में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। टैक्सस वृक्ष रेड डाटा बुक में सूचीबद्ध है। टैक्सस वृक्ष से टैक्सोल नामक औषध प्राप्त की जाती है जो पार्किंसन रोग के लिए के विरुद्ध प्रभावी है। नेक्स्ट कथन, ये भी सही कथन देखते हैं। विश्व वन्य जीवन कोष की स्थापना 1961 में की गई। जुलाई 2000 में उड़ीसा के नंदन वन अभ्यारण्य में तेरह शेरों की मृत्यु का कारण ट्राइपनोसोमियासिस रोग है रहा। भारत की सबसे बड़ा जीवनशाला कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट है, यूकेलिप्टस वृक्ष को कहा जाता है पारिस्थितिकी आतंकवादी। ये नेक्स्ट पे देखते हैं, ये उष्णकटिबंधीय जलवायु क्षेत्रों में पाए जाते हैं। यह मुख्यतः मध्य एवं दक्षिणी अमेरिका के सदाबहार वनों में पाए जाते हैं। तो यह स्पाइडर वानर के बारे में बात हो रही है। भारतीय प्राणी जात जो संकटापन्न है वह है घड़ियाल, चर्म पीठकूर्म तथा अनूप मृग, ये सभी संकटापन्न हैं। भारत में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं तारा कछुआ, मॉनिटर छिपकली और वामन सुअर, ये सभी पाए जाते हैं।
भारत में पाई जाने वाली नस्ल खराई ऊँट के बारे में क्या अनूठा है? यह समुद्र जल में तीन किलोमीटर तक तैरने में सक्षम है। यह मैनग्रोव की चराई पर जीता है। कौन है ये? खराई ऊँट के बारे में कथन है। ये ऊँट कच्छ में पाए जाते हैं, तो ये खराई ऊँट कच्छ में पाए जाते हैं गुजरात में। इन ऊँटों को संकटग्रस्त प्रजाति घोषित किया गया है। यह खराई ऊँटों को इंडेंजर्ड स्पेसीज घोषित किया गया है। नेक्स्ट है कथन, मैनग्रोव कुछ समुद्र तटों के सीमावर्ती उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के अति विशिष्ट वन पारिस्थितिकी निकाय होते हैं। सही है। वे तट रेखा को स्थिर रखते हैं और समुद्र द्वारा सीमा उल्लंघन के विरुद्ध प्राचीर का काम करते हैं। तो दोनों ही कथन सही है और व्याख्या भी कर रहा है। ये ये जै, वन जैव विविधता के संरक्षक होने के साथ समुद्र और तट के बीच महत्वपूर्ण कड़ी का काम करते हैं और तट को समुद्र की ओर से आने वाली लहरों से के विनाश से बचाते हैं। तो ये मैनग्रोव के बारे में बताया जा रहा है। अमृता देवी स्मृति पुरस्कार दिया जाता है। यह वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए दिया जाता है। विश्व बाघ शिखर सम्मेलन 2010 पिट्सबर्ग में आयोजित किया गया था। विश्व का प्रथम बाघ शिखर सम्मेलन सेंट पीटर्सबर्ग में आयोजित किया गया था 21 से 24 नवंबर 2010 के मध्य। नेक्स्ट है नेपाल एवं भारत में वन्य जीवन संरक्षण प्रयासों के रूप में सेव सेव नामक एक नया संगठन है। यह किसके लिए है? तो यह है टाइगर के लिए, टाइगर के संरक्षण से संबंधित है। टाइगर के खाल का प्रयोग आसन लगाने एवं सौंदर्यीकरण के लिए किया जाता है, तिब्बती बौद्धों द्वारा किया जाता है। यदि आप हिमालय से होकर यात्रा करते हैं तो आपको वहाँ जिन पादपों को प्राकृतिक रूप में उगते हुए देखने की संभावना है वह है बाज और बुरुंस। नेक्स्ट पे आते हैं, चीड़ इन वनों का मुख्य वृक्ष है, परंतु अधिक आर्द्रता वाले भागों में बाज या ओक जैसी चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष देखे जाते हैं। यह उपोष्ण कटिबंधीय वन में देखे जाते हैं। नेक्स्ट है, प्रत्येक वर्ष कतिपय विशिष्ट समुदाय या जनजाति पारिस्थितिकी रूप से महत्वपूर्ण मास भर चलने वाले अभियान या त्यौहार के दौरान फलदार वृक्षों के पौधे का रोपण करते हैं। तो वे समुदाय या जनजाति हैं गोंड और कोरकू, ये दोनों जनजातियाँ। नेक्स्ट पे आते हैं, भारत के एक विशेष क्षेत्र में स्थानीय लोग जीवित वृक्षों की जड़ों का अनुवर्धन कर इन्हें जल धारा के आर पार सुदृढ़ पुलों में रूपांतरित कर देते हैं। जैसे जैसे समय गुजरता है ये पुल और मजबूत होते जाते हैं। ये अनोखे जीवित जड़ पुल पाए जाते हैं, तो यह मेघालय में पाए जाते हैं। अगर किसी पेड़ को काटे बिना उससे पुल बना दिया जाए तो उसे उस पुल को जीवित पुल या प्राकृतिक पुल कहते हैं। भारतीय पशु कल्याण बोर्ड देश में पशुओं के कल्याण को बढ़ावा देने के तथा पशु कल्याण कानूनों पर आधारित है, तो एक संविधिक सलाहकारी निकाय है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकार एक सांविधिक निकाय है। यह पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन है।
भारत की पहली राष्ट्रीय वन नीति प्रकाशित की गई अठारह सौ चौरानवे में प्रकाशित की गई। स्वतंत्र भारत की पहली राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन में तैयार की गई। देश के एक तिहाई अथवा तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत क्षेत्र में वन अथवा वृक्षावरण होने आवश्यक है। यह राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार है, जिसका वृक्ष क्षेत्र घनत्व सत्तर प्रतिशत से अधिक होता है, वह अति सघन वन होता है। जिनका वृक्ष क्षेत्र घनत्व चालीस से सत्तर परसेंट के बीच होता है, वह मध्यम सघन वन होता है। और जिनका वृक्ष क्षेत्र घनत्व दस से चालीस प्रतिशत के बीच होता है, यह खुला वन होता है। नेक्स्ट है, दस प्रतिशत से कम वृक्ष क्षेत्र घनत्व वाली निम्न स्तरीय वन भूमि को वनावरण में शामिल नहीं किया जाता, इन्हें झाड़ी की श्रेणी में रखते हैं, सर्व की श्रेणी में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। I S F R दो हज़ार सत्रह के अनुसार, तो ये करेंट से है, दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट तो आ चुकी है, तो वहाँ से ये ये है। I S F R दो हज़ार उन्नीस के अनुसार देश में झाड़ियों का क्षेत्रफल छियालीस हज़ार दो सौ संतानवे वर्ग किलोमीटर है, जो कुल भौगोलिक क्षेत्र का है one point four one percent. Bharat one स्थिति दो हज़ार सत्रह के अनुसार, ये सत्रह के अनुसार है, अभी नया लेटेस्ट देख लीजिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, दो हज़ार उन्नीस के अनुसार देख लेते हैं। देश में कुल वनावरण एवं वृक्षावरण क्षेत्रफल कितना है, तो यह यह देखते हैं कितना है, आठ लाख सात हज़ार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। देश में कुल वनावरण एवं वृक्षावरण प्रतिशत अगर देखते हैं तो चौबीस पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट है। देश में कुल वनावरण प्रतिशतता यह इक्कीस पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत है। देश में कुल वृक्षावरण प्रतिशतता तो यह two point eight nine percent है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन आवरण वाले पांच राज्य देखते हैं तो यह है मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र। और प्रतिशतता के आधार पर देखें अगर सर्वाधिक वनावरण वाले पांच राज्य तो यह है मिजोरम, जहाँ eighty five point four one percent one है। फिर अरुणाचल प्रदेश है, फिर मेघालय है, फिर मणिपुर और फिर नागालैंड है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण वाले तीन संघीय क्षेत्र अगर देखें तो यह है जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार और लद्दाख। नेक्स्ट है क्षेत्रफल की दृष्टि से न्यूनतम वनावरण वाले पांच राज्य देखते हैं तो यह है हरियाणा, पंजाब, गोवा, सिक्किम और बिहार। प्रतिशतता की दृष्टि से न्यूनतम वनावरण वाले पांच राज्य हैं, यह हरियाणा है, पंजाब है, राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है और गुजरात है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वृक्षावरण वाले पांच राज्य महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है और गुजरात है। प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वृक्षावरण वाले पांच राज्य केरल है, गोवा है, फिर तमिलनाडु है, हरियाणा है और गुजरात है।
अगर प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वृक्षावरण वाले तीन संघीय क्षेत्र देखते हैं तो यह चंडीगढ़ है, दिल्ली है और दादर एवं नागर हवेली है। नेक्स्ट है प्रतिष्ठा की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण वाले तीन संघीय राज्य कौन क्षेत्र हैं देखते हैं। संघीय क्षेत्र यह है लक्षद्वीप, फिर अंडमान निकोबार और फिर दादर एवं नागर हवेली। नेक्स्ट है कुल वृक्षावरण एवं वनावरण क्षेत्र की दृष्टि से सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले पांच राज्य, तो यह है मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। अब नेक्स्ट देखते हैं सर्वाधिक वनावरण प्रतिशतता वाला राज्य या संघीय क्षेत्र, तो यह है लक्षद्वीप। और सर्वाधिक वनावरण प्रतिशतता वाला राज्य देखें तो यह है मिजोरम। नेक्स्ट है गैर वन क्षेत्र में विकसित किया गया यह पादप जिसे भारतीय वन अधिनियम 2017 में वृक्षों की परिभाषा से विलोपित किया गया, तो यह बांस है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं लवण सहिष्णु वनस्पति समुदाय जो विश्व के ऐसे उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्णकटिबंधीय अंतःज्वारीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा का स्तर 1000 से 3000 मिलीमीटर के मध्य तथा ताप का स्तर 26 से 35 डिग्री सेल्सियस के मध्य है, तो यह मैनग्रोव में होता है। अब देखते हैं I S F R 2017 के अनुसार भारत में मैनग्रोव आवरण विश्व का 3.3% लगभग है। इसी के अनुसार भारत में सर्वाधिक मैनग्रोव आच्छादित राज्य है, यह है पश्चिम बंगाल, गुजरात, अंडमान निकोबार और आंध्र प्रदेश। 2019 का, ये भी 2017 के अनुसार है। अब 2019 के अनुसार देखते हैं भारत में मैनग्रोव आच्छादित चार संघीय राज्य देखें अगर, तो यह है राज्य या संघीय क्षेत्र, पश्चिम बंगाल है, फिर गुजरात है, फिर अंडमान निकोबार है और फिर आंध्र प्रदेश है। इसी 2019 I S F R 2019 के अनुसार भारत में चार सर्वाधिक मैनग्रोव आच्छादित जिले अगर देखते हैं तो यह है दक्षिण 24 परगना जिला है, कच्छ, फिर उत्तरी अंडमान और फिर जामनगर। तो जिला के अनुसार ये है। विश्व में मैनग्रोव का सर्वाधिक क्षेत्र एशिया में पाया जाता है। अब I S F R 2017 के अनुसार दिया गया है, आप 19 के अनुसार देख लीजिए। तो I S F R 19 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल वनावरण 14,806 वर्ग किलोमीटर है, जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 6.15% है। उत्तर प्रदेश में कुल वृक्षावरण अगर देखें तो यह 7,342 वर्ग किलोमीटर है, जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 3.05% है। नेक्स्ट आते हैं उत्तर प्रदेश में कुल वनावरण एवं वृक्षावरण क्षेत्रफल अगर देखते हैं तो यह 22,148 वर्ग किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश में न्यूनतम वनावरण अगर प्रतिशत के रूप में देखते हैं तो सबसे कम संत रविदास नगर, फिर मैनपुरी और फिर देवरिया है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अगर देखते हैं वनावरण प्रतिशत के रूप में तो सबसे पहले स्थान पर सोनभद्र है, फिर चंदौली है, फिर पीलीभीत है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में न्यूनतम वनावरण क्षेत्र वाले जिले देखते हैं तो यह संत रविदास नगर है, जो कि प्रतिशत वाले में भी है।
और फिर उसके बाद मऊ है, फिर मैनपुरी, फिर संत कबीर नगर है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वनावरण क्षेत्र वाले जिले अगर देखते हैं तो यह है सोनभद्र, खीरी और मिर्जापुर। अब देखते हैं वन क्षेत्र के संदर्भ में शीर्ष तीन देश कौन है, तो यह है रूसी संघ, ब्राजील और कनाडा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सर्वाधिक मैनग्रोव आच्छादित राज्य यह है पश्चिम बंगाल। वैश्विक वन संसाधन आकलन के तहत विश्व के वनों एवं उनके प्रबंधन की नियमित निगरानी संयुक्त राष्ट्र का खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ जिसे कहते हैं वो करता है। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं अभ्यारण्य और जैवमंडल रिजर्व। चलिए देखते हैं। भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। उत्तराखंड राज्य के जिस राष्ट्रीय पार्क को वर्ष 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया वह है राजाजी राष्ट्रीय पार्क। भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए प्रोजेक्ट एलिफेंट से संबंधित सही कथन क्या है, देखते हैं। ये सभी सही है, देखते हैं इसके बारे में। यह उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू किया गया था। यह मानव तथा हाथी के बीच टकराव की समस्या को पर काम करता है। इसे केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना के आरंभ में के रूप में आरंभ किया गया था। तो ये तीनों कथन सही है। प्रोजेक्ट एलिफेंट से कथन गलत कथन है, ये छोड़ देते हैं। उत्तराखंड के जिस वन्य जीव विहार समूह की स्थिति का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम है तो वह है केदारनाथ, नंदा देवी, बिनसर और फिर स्कॉट। ये पश्चिम से पूर्व है। राष्ट्रीय उद्यान और राज्य देखते हैं। इंतानकी यह नागालैंड में है, बेतला झारखंड में है, सिरोही मणिपुर में है, गुइंदी यह तमिलनाडु में है। एम स्ट्रिप्स शब्द कभी-कभी समाचारों में देखा जाता है। यह बाघ अभ्यारण्यों का रख रखाव है। तो एम स्ट्रिप का है बाघ अभ्यारण्यों का रख रखाव से संबंधित है। नेक्स्ट है, हाल ही में कुछ शेरों को गुजरात के उनके प्राकृतिक आवास से जिस एक स्थल पर स्थानांतरित किए जाने का प्रस्ताव है वह है कुनो पॉप कुनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, कुनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से पूर्वी घाटों और पश्चिमी घाटों के बीच एक अच्छा संपर्क होने के रूप में जिसका महत्व अधिक है वह है सत्यमंगलम बाघ आरक्षित क्षेत्र, सत्यमंगल टाइगर रिजर्व इसे कहते हैं। झारखंड सरकार ने राज्य के विभिन्न वन्य जीव अभ्यारण्यों में वन्य जीव प्रबंधन योजना शुरू की है। यह दस वर्ष की अवधि के लिए शुरू किया गया है। महुआ अंडार अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में है? तो यह लातेहार में है। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस मनाया जाता है, यह उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। भारत के अधिकांश वन्य जीव संरक्षित क्षेत्र घिरे हैं तो ये घने जंगलों से घिरे हैं। नेक्स्ट है, NV centre on wild life and protected areas से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार जुलाई 2019 तक भारत में राष्ट्रीय उद्यान है 104 राष्ट्रीय उद्यान है। सरकार की बाघ परियोजना का उद्देश्य क्या है? भारतीय बाघ को समाप्त होने से बचाना है। भारतीय टाइगरों को बचाने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर का प्रारंभ 1973 में किया गया। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह नई दिल्ली में स्थित है। भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान यह जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। राजीव गांधी नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो यह कर्नाटक में स्थित है। पेरियार गेम अभयारण्य यह जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। हगुल या कश्मीर स्टैग के लिए प्रसिद्ध है। यह डाचीगम राष्ट्रीय उद्यान है। तो हंगुल या कश्मीर स्टैग किसके कहाँ प्रसिद्ध है? तो ये डाचीगम राष्ट्रीय उद्यान में प्रसिद्ध है। बेतला राष्ट्रीय पार्क की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी, तत्कालीन बिहार में, अभी यह झारखंड में है। पाखुई वन्यजीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। कच्छ वनस्पति का सुंदर वन पश्चिम बंगाल में स्थित है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान बाघों के लिए प्रसिद्ध है। भारत में सबसे बड़ा आवा, बाघ आवास आंध्र प्रदेश में है। एशियाटिक बब्बर शेर कहाँ निवास करता है? तो इसका निवास है गिर वन में। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। चलिए अब इसे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए। और कम से कम एक व्यक्ति तीन लोगों को तो शेयर कर ही सकता है, तो प्लीज़ शेयर करिए। ओके।